नमस्कार, मैं सुनीता katha manthan में आप सबका स्वागत करती हूँ। katha manthan में आज सुनिए bhangowali उपन्यास का चौथा अध्याय, लेखक डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी। इसके पहले के अध्याय आपको हमारी प्लेलिस्ट से मिल जाएंगे, लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा। पिता की मृत्यु हुए छः माह बीत गए थे। इस दौरान बड़ा बेटा घर आया। दो दिन घर में रहा और दूसरे दिन रात्रि को खाना खाते समय उसने माँ से कहा, माँ, मैं अपनी पत्नी और बेटी को साथ ले जाना चाहता हूँ। अम्मा अचानक बेटे के इस प्रस्ताव से हतप्रभ रह गई। बेटा, यहाँ पर उसे कोई कमी तो नहीं, फिर छुटकी के साथ मेरा भी मन लगा रहता है। अम्मा ने कहा, हाँ, कमी तो कुछ नहीं है, पर मुझे ही दिक्कत हो रही है। रात की ड्यूटी रहती है तो खाना बनाने की बड़ी दिक्कत आ रही है, समझाया रमेश ने। अम्मा कुछ बोल पाती इससे पूर्व ही दिनेश बोल उठा, ठीक ही तो कह रहा है भाई, जब दिक्कत है तो साथ जाने दो, दो रोटी तो बनी हुई मिलेगी। लेकिन बेटा, कुछ कहना चाहती थी अम्मा, लेकिन बीच में ही छोटी बहू बोल पड़ी, अब अपनी अपनी समस्याएं हैं सबकी, इस घर की तो हमेशा ही समस्या रहेगी, हमें अपनी समस्या भी तो देखनी है। अम्मा चुप रही। ऐसा लगता है कि इन लोगों ने पहले ही आपस में सहमति बना ली थी। कुलदीप और जयदीप चुपचाप रहे। असल में मामला उनसे संबंधित था भी नहीं, इसमें बोलते भी क्या। आगे दो बड़े भाई थे, जो वे चाहेंगे उसी में उनकी भी सहमति होना स्वाभाविक थी। ठीक है, जैसे तुम सब लोगों की मर्जी, कहकर अम्मा ने हथियार डाल दिए। यहाँ तक तो सब ठीक ठाक था, किंतु जब इससे आगे अम्मा ने सुरेश का प्रस्ताव सुना तो उसके होश उड़ गए। माँ, सुरेश ने आगे कहा, हम दोनों भाइयों ने तय किया है कि इन दोनों छोटे भाइयों की जिम्मेदारी के लिए आपस में बंटवारा कर दिया जाए। बंटवारा? कुछ समझ नहीं पाई अम्मा। संपत्ति का बंटवारा तो सुना था, किंतु जीते जागते इंसानों का बंटवारा समझ में नहीं आया अम्मा को। कैसे बांटेंगे ये भाइयों को? क्या ऐसा नहीं होता होगा दुनिया में? सुना तो नहीं था आज तक, आज पहली बार मनुष्यों के बंटवारे की बात सुनी। हाँ माँ, अब की बार दिनेश बोला, कुलदीप की पढ़ाई पूरी हो गई है, अब उसे नौकरी की तलाश करनी है, सो वह भाई के साथ दिल्ली रह लेगा, वहीं अपने लिए नौकरी ढूंढ लेगा। रहा जयदीप तो वह मेरे हिस्से में आएगा। सुनकर अम्मा अवाक हो गई। यह कैसा बंटवारा हो रहा है, जीते जागते इंसानों का बंटवारा। उसे लगा मानो उसके शरीर के दो टुकड़े कर दिए गए हैं। दोनों भाइयों के फैसले के आगे वह कुछ बोल नहीं पाई। दोनों छोटे भाई क्या कहते, चुप रहे। मौन स्वीकृति भी दे दी और कहते भी क्या बेचारे। फिर सुरेश ने कुलदीप को कल ही दिल्ली चलने का फरमान सुना दिया। कुलदीप कल दिल्ली जाने की तैयारी करने लगा। बुरा तो जयदीप को भी बहुत लगा, किंतु मजबूरी थी। आखिर कुलदीप को नौकरी के लिए कभी ना कभी तो बाहर जाना ही था। फिर यह तो अच्छा ही था कि अपना बड़ा भाई दिल्ली में है, उसके साथ रह लेगा, कम से कम एक ठौर ठिकाना तो रहेगा, वरना आजकल नौकरी के लिए कहाँ कहाँ नहीं भटकना पड़ता।
सुबह जब सब जाने लगे तो अम्मा की आंखों में आंसू थे। बहू और बेटे के बिछड़ने का गम तो था ही, साथ ही छुटकी से बिछड़ने का उसे ज़्यादा मलाल था। उसके साथ समय अच्छा कट जाता था। उसकी मीठी मीठी और भोली भोली बातों में वह अपना सारा दुख भूल जाया करती थी। अब कैसे रह पाएगी वह छुटकी के बिना? छोटे बेटे की तो अभी तक कोई संतान नहीं थी। अब घर में सूनापन पसर जाएगा। सब लोगों ने विदाई ली। कुलदीप की आंखों में भी आंसू छलक आए। माँ तुम अपना ख्याल रखना, बस इतना ही कह पाया था वह। तू भी अपना ख्याल रखना, भीगी आंखों से कहा था अम्मा ने। छुटकी को प्यार से सहलाकर अम्मा ने कई बार चूमा तो छुटकी बोल पड़ी, दादी रो क्यों रही हो? तुम्हारी याद आएगी बहुत। तो तुम भी हमारे साथ चलो ना, मासूमियत से बोली छुटकी। कुछ जवाब नहीं दे पाई अम्मा। सब लोग चले गए। अब घर में सूनापन उसे बहुत खलने लगा। जयदीप सुबह कॉलेज चला जाता, उसके बाद वह किसी से बात करने तक के लिए तरस जाती। बहू अपने ही कामों में व्यस्त रहती। कभी कभार मोहल्ले की औरतें आ जाती तो कुछ देर मन बहल जाता, पर वे भी कितनी देर बैठती, सबके अपने अपने काम हैं। अम्मा में जैसे किसी शुभ कार्य में से ही घर से बाहर निकलना बंद कर दिया था। पूरी तरह जैसे घर में कैद हो गई थी। रसोई पर अब बहू ने अपना अधिकार जमा दिया था। अम्मा के पास अब सफाई, झाड़ू पोछा का काम ही बच गया था। फिर भी कोशिश करती थी कि बहू के साथ कुछ हाथ बटाए, लेकिन बहू उसे खुद कुछ ना करने देती। बस दो टाइम का खाना उनके सामने रख देती, मानो वह इस घर में मेहमान हो। ऐसा ही व्यवहार जयदीप के साथ भी करती। सुबह स्कूल के लिए निकलते समय नाश्ता अम्मा खुद उसे अपने हाथों से देती, किंतु साय का खाना उसे बहू अम्मा के साथ ही उनके कमरे में दे जाती। दोनों देवर भाभी में कोई खास बातचीत नहीं थी। भाई कभी कभार उसकी पढ़ाई बाबत पूछ भर लेता था, बस इससे ज़्यादा कोई बात नहीं। एक माह पूरा गुजर गया था। इस बीच अम्मा को कुलदीप की कोई खबर नहीं मिली। चलो छोटा तो अपने सामने है, किंतु कुलदीप ना जाने कैसा होगा दिल्ली में, टाइम पर खाना खा भी रहा होगा या नहीं। तब से ना तो उसकी कोई चिट्ठी आई और ना ही उसके बड़े भाई ने कोई खबर भेजी। उसकी नौकरी का प्रबंध हुआ होगा या नहीं, इसी उधेड़बुन में अम्मा के दिन निकलते। इधर छोटी बहू का स्वभाव दिन ब दिन कुछ अलग किस्म का होने लगा था। अब वह छोटी छोटी बातों पर ताना देने लगी थी। जयदीप के प्रति तो उसका व्यवहार और भी सख्त सा होता जा रहा था। इस बात को अम्मा ने महसूस किया। कॉलेज की फीस के लिए जब जयदीप ने पैसे मांगे तो बेरुखी से बहू बोली, देवर जी कब तक पढ़ते रहोगे? अब तो कुछ करने की भी सोचो। आखिर कब तक यूं हाथ फैलाते रहोगे? कुछ नहीं बोला था जयदीप ने, लेकिन भाभी की बात का उसे इतना बुरा लगा कि दूसरे दिन ही उसने ट्यूशन पढ़ानी शुरू कर दी। सुबह घर से निकलता तो देर रात तक ही आता। दिन का खाना खाते घर नहीं आता। पहले दिन का खाना वह घर पर ही खाता था, अब घर आना बंद कर दिया तो किसी ने नहीं पूछा सिवाय अम्मा के। जग्गू कहाँ रहता है तो दिन भर खाना खाने क्यों नहीं आता?
बस मैं समय ही नहीं मिलता तो बाहर ही कुछ ना कुछ खा लेता हूँ, संक्षिप्त सा जवाब दिया था जयदीप ने। रात्रि को खाने में भी अम्मा देखती कि वह बेमन से दो रोटी निगल कर उठ जाता है। अम्मा का दिल कर रहा उठता। शास्त्री जी ने बड़े प्यार से रखा था उसे। छोटा था वह, इसलिए सबसे ज़्यादा प्यार करते थे उसे। उसके प्रति सपने भी बड़े बड़े देखा करते। जितना चाहे पढ़ लेगा, फिर बड़ा अफसर बनेगा तो मेरी सारी गरीबी दूर कर देगा। यूं भी वह बचपन से पढ़ने में काफ़ी तेज था, सो शास्त्री जी को उसके प्रति अत्यंत विश्वास भी था। अम्मा की आगे आंखें भीग आईं। दिल पर पत्थर रखकर अम्मा ने घर का एक और भी बंटवारा कर दिया। अपनी और जयदीप के लिए अलग रसोई तैयार कर दी। बहू तो कुछ नहीं बोली, लेकिन दिनेश ने जरूर पूछा था, माँ क्या तुम्हें यहाँ भरपेट नहीं खाना मिल रहा जो अलग रसोई कर दी? अब अम्मा उसे क्या बताती, बस बहाना बना दिया। दरअसल जग्गू काफ़ी दिनों से देर रात को आता है, फिर बहू को कठिनाई होती है, खाना दोबारा गर्म करना पड़ता है। मन तो किया था कि उसे सारी परिस्थितियों से अवगत कराए, लेकिन ऐसा कर पाना उन्हें उचित नहीं लगा। क्या पता दिनेश यह सब सुनकर क्या प्रतिक्रिया करेगा। कहीं बहू को डांट दिया तो दोनों के दाम्पत्य जीवन में कड़वाहट घुल जाएगी, और ऐसा वह कभी नहीं चाहती थी, इसलिए उसने कुछ ना कहा और इसे ही बेहतर समझा, चलो अच्छा है, रोज का झंझट ही खत्म हो जाएगा। अभी तो उसके हाथ पर सलामत है, कर लेंगी जैसे भी करेंगी। अब एक ही घर में दो चूल्हे हो गए, एक तरफ दूसरा बेटा और उसकी पत्नी, तो दूसरी तरफ अम्मा और छोटा बेटा। दुख तो अम्मा को ऐसा करते हुए बहुत हुआ था, किंतु अपने बेटे को अपने हाथ से गर्म रोटी खिलाकर उन्हें जो आत्मिक संतोष मिलता वह किसी भी दुख से कहीं अधिक सुखदायक था। लेकिन जब रात को थककर अम्मा सोने जाती तो शास्त्री जी की यादें अम्मा को घेर लेती। एक बार अम्मा ने शास्त्री जी से अपनी ससुराल में बंटवारे की बात कह दी थी, तो त्याग मूर्ति शास्त्री जी ने साफ साफ कह दिया था, अरे भगवान, हमने वहां दिया ही क्या है जो उनके बंटवारे में वहां से लेने की बात सोचे। और आज अम्मा की आंखों से झरझर आंसू झरने लगे। आज उसी बेटे की बहू से भागोंवाली अम्मा को बंटवारा करके निपट अकेले रहना पड़ रहा है, जिन्हें उसने दूध पिलाकर पाला था। अम्मा बहुत देर अपने अतीत को याद करके चुपचाप रोती रही, आखिर नींद में खो गई। लगभग छह माह बाद सुरेश परिवार सहित दिल्ली से घर आया। छुटकी की स्कूल की छुट्टियां पड़ी हुई थी। तीनों के साथ कुलदीप को न देखकर अम्मा का दिल अजीब आशंका से कांप उठा। ये तीनों अकेले आए हैं, मेरा कुलदीप क्यों नहीं आया? कुलदीप जब से दिल्ली गया था एक बार भी घर नहीं आया था। कभी सुरेश की चिट्ठी में ही उसकी कुशल खबर मिल जाती थी, तो कभी वह स्वयं भी चिट्ठी भेज देता था माँ के नाम। लेकिन पिछले कुछ समय से उसकी तरफ से चिट्ठी भी नहीं आई, सो अम्मा वैसे भी उसकी कुशलता को लेकर व्यग्र थी।
अम्मा तो सोच रही थी कि कुलदीप भी साथ में घर आ रहा होगा, किंतु कुलदीप को न देखकर अम्मा घबरा गई। कहते हैं ना, दूध का जला छाछ भी फूक फूक कर पीता है। शास्त्री जी की अकस्मात मृत्यु के पश्चात तो अम्मा का दिल बहुत कमजोर हो गया था। हर छोटी बड़ी बात में उन्हें कुछ अपशकुन या कुछ अनहोनी की आशंका हो उठती। घूमने निकले शास्त्री जी जिस तरह से केवल 20 मिनट में लाश के रूप में घर पहुंचे थे, तब से काफी डर लगना लगा था उन्हें। फिर उम्र के साथ साथ इंसान का दिल भी कमजोर हो जाता है। धोखा खाए हुए इंसान को हर चीज में धोखे की बू आने लगती है। कई बार वह मन में धीरज रखती, सब ठीक ही होगा, किंतु फिर मन नहीं मानता। अनेक प्रकार की दुश्चिंताएं मन में घर बनाए हुए रहती। कुलदीप को घर आया ना देखकर मन में कई शंकाएं एक साथ उभर आई तो उसने तुरंत पूछ लिया, बेटा कुलदीप नहीं आया तुम्हारे साथ? वह तो ठीक है। हाँ माँ, बिल्कुल ठीक है। उसकी नौकरी नौकरी लग गई है और नई नई नौकरी थी, इसलिए छुट्टी लेना ठीक नहीं था। सुनकर अम्मा का हृदय प्रसन्न उठा। चलो भगवान ने मेरी एक और मुराद तो पूरी कर दी। कितनी पागल है वह भी। क्या क्या गंदे और निरर्थक विचार आ रहे थे मन में। इस बात का विचार तो आया ही नहीं कि उसकी नौकरी लग गई होगी। उसने अपना चेहरा आसमान की ओर उठाकर हाथ जोड़ दिए, भगवान का आभार व्यक्त कर रही हूँ जैसे। चेहरा नीचे आया तो आंखें भीगी हुई थी। सुरेश और उसकी पत्नी ने माँ की भीगी आंखें देखी। वे एक माँ की ममता की भावना समझ सकते थे। माँ बाप को अपने बच्चों से कितना स्नेह होता है, यह तो सुरेश को अब और भी अच्छी तरह मालूम हो गया था। जब से वह पिता बना तब से इस बात का एहसास उसे अच्छी तरह हो गया था। छुटकी को अपनी गोद में उठाकर अम्मा ने प्यार किया। अरे कितनी बड़ी हो गई, अब तो स्कूल भी जाने लगी है। हाँ दादी, मैं स्कूल जाती हूँ और वहाँ हमको ढेर सारा होमवर्क मिलता है। कुछ देर तक कुशल खबर की इधर उधर की बातें की। सांझ ढली तो अम्मा ने छोटी बहू से कहा, बहू आज सबके लिए मैं खाना बनाऊंगी। पहले तो सुरेश को कुछ समझ में नहीं आया, किंतु जब उसने अलग अलग अम्मा और दिनेश की बहू को सब्जी का इंतजाम करते देखा तो उसे समझते देर न लगी कि घर के दो बंटवारे हो गए हैं। जानकर उसे दुख हुआ, लेकिन उसने माँ से इसकी वजह नहीं पूछी। सोचा कि ना जाने क्या परिस्थिति रही होगी, यह तो यही लोग जाने। रात्रि को सुरेश की पत्नी धीमे से बोली, सुनो जी, क्या इस घर में हमारा कोई हिस्सा नहीं? इससे क्या बात हो गई? सुरेश ने पूछा। तो फिर केवल दो बंटवारे क्यों? बंटवारा हुआ कहाँ है, चूल्हे ही ना अलग हुए हैं, सुरेश ने समझाया। लेकिन लेकिन कुछ कहना चाह रही थी रश्मि, लेकिन बीच में ही सुरेश ने चुप करा दिया। तुम यह बात मत करो अभी, जब परीक्षा फल निकलता है तब पता चलता है कि इन्होंने क्या पढ़ाई की, किंतु तब तक समय हाथ से निकल चुका होता है। कहीं जयदीप भी ऐसा ही नहीं तो कर रहा, छोटे भाइयों की जिम्मेदारी हम पर ही तो है अभी।
चुप हो गई थी रश्मि, कुछ आगे न बोली। इच्छा तो बहुत कुछ बोलने की थी, किंतु मौन साथ लिया था। आखिर केवल एक सप्ताह के लिए ही तो आए हम लोग, प्यार प्रेम से कट जाए तो अच्छा ही है। इन तीन चार दिनों में उसने महसूस किया कि कुलदीप सुबह घर से निकल जाता, दिन का खाना खाने भी नहीं आता और रात्रि देर तक ही घर लौटता। ये कैसी पढ़ाई कर रहा है, कहीं गलत संगत में तो नहीं पड़ गया? आजकल के लड़कों का पता नहीं चलता, कहते कुछ और और करते कुछ और है। स्कूल कॉलेज के नाम पर माँ बाप का खूब पैसा खर्च करते हैं। पूछ ही लिया उसने अम्मा से, अम्मा ये छोटे देवर जी कहाँ रहते हैं दिन भर, रात को भी देर से घर लौटते हैं? बहू कुछ तुनक भरे स्वर में बोली थी। बहू वह ट्यूशन पढ़ाता है, सुबह की और शाम को भी, दिन में अपने कॉलेज जाता है, इसलिए आ नहीं पाता समय पर, अम्मा ने बताया। ट्यूशन पढ़ाते हैं? आश्चर्य से पूछा रश्मि ने। अपनी पढ़ाई पर ध्यान क्यों नहीं देते, ट्यूशन पढ़ाने की क्या पड़ी है उन्हें अभी? बहू का तर्क था। वह अपना एवं मेरा खर्च खुद निकालता है, इसके लिए करता है यह सब, अम्मा ने थोड़े तलक लहजे में बताया। लेकिन दूसरे देवर जी वे नहीं उठाते आपका खर्चा? रश्मि को आश्चर्य हुआ। एक दो बार बहू ने बड़े अजीब से ताने मारे, तो तब से हमने चूल्हा भी अलग कर दिया। जयदीप ने भी ट्यूशन पढ़ाकर कुछ कमाना शुरू कर दिया। साफ साफ अम्मा ने बता दिया। अच्छा, रश्मि का मुंह खुला का खुला रह गया। तो ये सब चल रहा है यहाँ, वह तो कुछ और ही सोच रही थी। जयदीप के बारे में सुनकर उसे बड़ा आश्चर्य हुआ। जयदीप के प्रति उसका दिल पसीज गया। बेचारा सबसे छोटा है घर में, उसे तो सबसे ज्यादा मजे में रहना चाहिए था, किंतु इसके बजाय उसे तो जीने के लिए संघर्ष करना पड़ रहा है। देवरानी के प्रति कटुता उभर आई उसके दिल में। जब वे दिल्ली गए थे तब तो दोनों भाइयों के मध्य दोनों छोटे भाइयों का बंटवारा हुआ था। हम तो आज तक बंटवारे का पालन कर रहे हैं, छह महीने से पाल रहे हैं देवर जी को, वह भी दिल्ली की उस महंगाई में। और यहाँ ये लोग अपना चूल्हा तक अलग करके सारी जिम्मेदारियों से मुक्त हो गए। घर के दो हिस्से में बंटवारा कर ये महारानी ऐश कर रही हैं। आखिर देवर जी की फीस कितनी जाती होगी, कितना राशन खाते होंगे माँ बेटा? जब इन्हें समय से खाना नहीं मिला होगा तभी तो रसोई की होगी अलग इन्होंने। अम्मा ने भी पहले नहीं बताया हमें सब कुछ, और बताती भी कैसे, हमने ही कौन सी सुध ली थी उनकी। जाने के बाद अभी तो आए हैं छः माह बाद। एक हम भी तो हैं जो उस बंटवारे का पालन अभी तक कर रहे हैं। दिल्ली जैसी जगह में किसी को एक दिन भी खाना खिलाना कितना कठिन होता है। हम तो छः महीने से उसे लाड़ प्यार से खिला रहे हैं। यहाँ कौन ऐसा पहाड़ टूट पड़ा जो एक और बंटवारा हो गया। रश्मि के मन में आक्रोश फूट पड़ा। देवर देवरानी के प्रति गुस्सा भर गया उसके मन में। अब तो वह फैसला करके रहेगी। आने दो छुटकी के पापा को, आज रात बात करेगी। ऐसा नहीं चलेगा। हम तो किराए के एक कमरे में गुजारा करें वहाँ, और यहाँ पर महारानी आधे पर घर पर कब्जा करके ऐश कर रही है। अपनी देवरानी के प्रति ईर्ष्या और आक्रोश में भरकर रश्मि अपने आप में ही बड़बड़ा रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे शास्त्री जी की लगाई इस बगिया पर घोर संकट ने के बादल घिराए हों।